ये आकाशवाणी रायपुर है। प्रादेशिक समाचार बुलेटिन के साथ मैं रत्ना साहू। और अब पेश है आज के मुख्य समाचार। खैरागढ़ विधानसभा उपचुनाव के लिए थमा चुनाव प्रचार, परसों 12 अप्रैल को डाले जाएंगे वोट। मुख्यमंत्री ने आज शाम शिवरीनारायण में राम वनगमन पर्यटन परिपथ के तहत विकसित की गई विभिन्न सुविधाओं का किया लोकार्पण। रामनवमी का पर्व आज श्रद्धा और उल्लास के साथ मनाया जा रहा है और प्रदेश में आगामी 24 घंटों के दौरान कुछ स्थानों पर हल्की वर्षा होने की संभावना। उत्तर छत्तीसगढ़ में एक दो हिस्से में लू जैसी स्थिति बनने के भी आसार। अब समाचार विस्तार से। खैरागढ़ विधानसभा उपचुनाव के तहत आज शाम चुनाव प्रचार थम गया। इसके बाद अब उम्मीदवार और उनके समर्थक घर घर जाकर प्रचार कर रहे हैं। इससे पहले आज चुनाव प्रचार के अंतिम दिन कांग्रेस, भारतीय जनता पार्टी और जनता कांग्रेस छत्तीसगढ़ सहित सभी राजनीतिक दलों के पदाधिकारियों और कार्यकर्ताओं सहित उम्मीदवार प्रचार अभियान में जुटे रहे। वहीं निष्पक्ष और शांतिपूर्ण तरीके से मतदान संपन्न कराने के लिए निर्वाचन आयोग द्वारा प्रशासनिक तैयारियों को अंतिम रूप दिया जा रहा है। इस संबंध में और अधिक जानकारी दे रहे हैं हमारे राजनांदगांव संवाददाता।
राजनांदगांव जिले के खैरागढ़ विधानसभा क्षेत्र में 12 अप्रैल को होने जा रहे उपचुनाव के लिए आज प्रचार थम गया। प्रचार के अंतिम समय तक सभी प्रत्याशियों ने अपनी पूरी ताकत लगाए रखी। दिन भर नुक्कड़ सभाओं के अलावा सघन जनसंपर्क किया गया। सप्ताह भर तक स्टार प्रचारकों के लिए डेरा बने खैरागढ़ क्षेत्र में हालांकि अंतिम दिन कोई बड़ी चुनावी सभा या रैली नहीं हुई। उधर दो दिनों बाद होने वाले मतदान के लिए प्रशासन अपनी तैयारी पूरी करने में जुटा हुआ है। सोमवार को मतदान दलों की रवानगी की जाएगी। आकाशवाणी समाचार के लिए राजनांदगांव से मिथिलेश देवांगन।
खैरागढ़ विधानसभा उपचुनाव के लिए 12 अप्रैल को मतदान होगा। इस उपचुनाव में 10 प्रत्याशी चुनाव मैदान में हैं। मतों की गिनती 16 अप्रैल को होगी। इस बीच खैरागढ़ उपचुनाव के मद्देनजर कलेक्टर और जिला निर्वाचन अधिकारी तारन प्रकाश सिन्हा ने पुलिस अधीक्षक को विशेष सतर्कता बरतने और चौकसी बढ़ाने के निर्देश दिए हैं। कलेक्टर ने नोडल अधिकारियों की बैठक लेकर कहा कि मतदान के पहले सभी मजिस्ट्रेट सतर्क रहकर कार्य करें। साथ ही उन्होंने निर्वाचन क्षेत्र में सभी गतिविधियों पर नजर रखने के लिए वीडियोग्राफी कराने को भी कहा।
जांजगीर चांपा जिले के शिवरीनारायण में आयोजित तीन दिवसीय राज्य स्तरीय मानस गायन प्रतियोगिता का आज समापन हो रहा है। समापन कार्यक्रम में मुख्यमंत्री भूपेश बघेल शामिल हुए। इस दौरान उन्होंने शिवरीनारायण में राम वनगमन पर्यटन परिपथ के तहत विकसित की गई विभिन्न सुविधाओं का लोकार्पण भी किया। इस स्थान पर करीब छह करोड़ रूपये की लागत से मंदिर परिसर का उन्नयन और सौंदर्यीकरण, दीप स्तंभ तथा रामायण इंटरप्रिटेशन सेंटर सहित अन्य विकास कार्य किए गए हैं। इससे पहले आज गायक दिलीप षडंगी ने कोरी कोरी नरियर चढ़े और झूपत झूपत आबे देवी मोर अंगना जैसे छत्तीसगढ़ी गीतों से कार्यक्रम स्थल में समा बांधा। निजी टीकाकरण केन्द्रों पर आज से 18 वर्ष से अधिक आयु के लोगों को एहतियाती कोविड टीका लगाने की शुरूआत हो गई है। 18 वर्ष से अधिक आयु के वे सभी लोग जिन्हें दूसरा टीका लगे हुए नौ महीने हो चुके हैं, एहतियाती डोज के पात्र होंगे। यह सुविधा सभी निजी टीकाकरण केन्द्रों पर उपलब्ध होगी। इस बीच सीरम इंस्टीट्यूट के कोविड टीके कोविशील्ड और भारत बायोटेक के कोवैक्सीन के मूल्य में भारी कमी की गई है। सीरम इंस्टीट्यूट और भारत बायोटेक ने केन्द्र सरकार से बातचीत के बाद टीके का मूल्य निजी अस्पतालों के लिए घटाकर प्रति खुराक दो सौ पच्चीस रूपये कर दिया है। आज विश्व होम्योपैथी दिवस है। होम्योपैथी इलाज और इसके महत्व के बारे में लोगों को जागरूक करने के लिए हर वर्ष 10 अप्रैल को यह दिवस मनाया जाता है। इस वर्ष की थीम है होम्योपैथी स्वास्थ्य के लिए लोगों की पसंद। छत्तीसगढ़ में विश्व होम्योपैथी दिवस पर अनेक आयोजन किए जा रहे हैं। स्वास्थ्य मंत्री टीएस सिंहदेव आज विश्व होम्योपैथी दिवस पर संचालनालय आयुष द्वारा रायपुर में आयोजित राज्य स्तरीय संगोष्ठी में शामिल हुए। संगोष्ठी में विशेषज्ञों ने homeopathic approach in acute conditions विषय पर अपने विचार साझा किए। इस मौके पर होम्योपैथी चिकित्सा शिविर का आयोजन किया गया। शिविर में चिकित्सकों ने लोगों की जांच कर उन्हें निःशुल्क दवाइयां दी। कार्यक्रम को संबोधित करते हुए स्वास्थ्य मंत्री ने कहा कि स्वास्थ्य विभाग द्वारा प्रदेश के सभी जिला अस्पतालों और सामुदायिक स्वास्थ्य केन्द्रों में होम्योपैथी डॉक्टरों की नियुक्ति के लिए शासन को प्रस्ताव भेजा जाएगा। छत्तीसगढ़ की राज्यपाल अनुसुईया उइके का आज जन्मदिन है। इस अवसर पर राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद और उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने सुश्री उइके को टेलीफोन पर जन्मदिन की बधाई और शुभकामनाएं दी तथा ईश्वर से उनके यशस्वी, दीर्घायु और स्वस्थ जीवन की कामना की। वहीं छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने भी राजभवन पहुंचकर राज्यपाल सुश्री उइके को जन्मदिन की शुभकामनाएं देते हुए उनके दीर्घायु होने और सदैव स्वस्थ रहने की कामना की। इसी तरह प्रदेश के गृह मंत्री ताम्रध्वज साहू और नगरीय प्रशासन मंत्री डॉक्टर शिवकुमार डहरिया सहित अनेक गणमान्य नागरिकों ने भी राज्यपाल को जन्मदिन की शुभकामनाएं दी है। प्रादेशिक समाचार आप आकाशवाणी रायपुर से सुन रहे हैं।
और अब आगे बढ़ते हैं बाकी के समाचारों की ओर। रामनवमी का पर्व आज छत्तीसगढ़ सहित देशभर में श्रद्धा और उल्लास के साथ मनाया जा रहा है। यह पर्व भगवान विष्णु के सातवें अवतार भगवान श्रीराम के जन्म के उपलक्ष्य में मनाया जाता है। हिन्दू कैलेंडर के अनुसार रामनवमी चैत्र मास के नौवें दिन मनाई जाती है। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद, उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू और प्रधानमंत्री नरेन्द्र मोदी ने देशवासियों को रामनवमी की शुभकामनाएं दी हैं। वहीं छत्तीसगढ़ की राज्यपाल अनुसुईया उइके ने रामनवमी के अवसर पर देश तथा प्रदेशवासियों को बधाई और शुभकामनाएं दी हैं। उन्होंने कहा है कि मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्रीराम ने हमें त्याग, करुणा तथा परोपकार जैसे उच्चतम नैतिक मूल्यों की शिक्षा दी है।
रामनवमी के इस पावन अवसर पर मैं प्रदेशवासियों को एवं देश के समस्त भाई बहनों को रामनवमी की बहुत बहुत हार्दिक शुभकामना देती हूं। मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम भारतीय संस्कृति के अनन्य शक्ति, साहस, धीर, शांति, शील और सद्गुणों के प्रतीक माने गए हैं। प्रभु राम के जीवन से हमें सत्य, प्रेम, आदर्श, मैत्री, त्याग, तपस्या और बंधुत्व की शिक्षा मिलती है।
रामनवमी के मौके पर आज प्रदेश में विभिन्न स्थानों पर स्थित राम मंदिरों में भगवान श्रीराम की पूजा अर्चना की जा रही है। राजधानी रायपुर के दूधाधारी मठ में भगवान श्रीराम के दर्शन के लिए आज सुबह से ही श्रद्धालुओं का तांता लगा रहा। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल रायपुर स्थित दूधाधारी मठ और चंदखुरी स्थित माता कौशल्या मंदिर में पूजा अर्चना कर प्रदेशवासियों की सुख समृद्धि और खुशहाली की कामना की। रायगढ़ में रामनवमी के अवसर पर शोभा यात्रा निकाली गई। इस दौरान लोगों ने पुष्प वर्षा कर शोभा यात्रा का स्वागत किया। वहीं नवरात्रि पर्व के नौवें दिन आज विभिन्न देवी मंदिरों और शक्तिपीठों में पूजा अर्चना की गई। साथ ही बाजे गाजे और जस गीत के साथ जवारा विसर्जन भी किया जा रहा है। केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल सीआरपीएफ ग्रुप केंद्र रायपुर द्वारा आरंग के भिलई गांव स्थित कैंपस परिसर में कल शौर्य दिवस समारोह मनाया गया। इस अवसर पर कार्यक्रम के मुख्य अतिथि कमांडेंट रमेश कुमार ने देश में भाईचारे के साथ शांति बनाए रखने की अपील की और सभी अधिकारियों कर्मचारियों को शपथ भी दिलाई। उल्लेखनीय है कि 9 अप्रैल के दिन पाकिस्तानी सेना की इन्फेंट्री ब्रिगेड ने सीआरपीएफ की दो कंपनियों की सरदार और टाक भारतीय सीमा चौकियों पर आक्रमण किया था। इसके बाद सीआरपीएफ के जवानों ने वीरतापूर्वक युद्ध करते हुए उनके मंसूबों को विफल कर दिया था। और अब पेश है मौसम का हाल। प्रदेश में आगामी 24 घंटों के दौरान कुछ स्थानों पर हल्की वर्षा होने की संभावना है। वहीं उत्तर छत्तीसगढ़ में एक दो हिस्से में लू जैसी स्थिति बनने के भी आसार हैं। मौसम विभाग के मुताबिक प्रदेश में दक्षिणी हवा का आगमन लगातार बना हुआ है। वहीं एक द्रोणिका पश्चिम विदर्भ से दक्षिण अंदरूनी कर्नाटक तक स्थित है। इसके प्रभाव से दक्षिण छत्तीसगढ़ में एक दो स्थानों पर हल्की से मध्यम वर्षा हो सकती है। हालांकि प्रदेश के अधिकतम और न्यूनतम तापमान में विशेष परिवर्तन होने की संभावना नहीं है, जबकि प्रदेश के उत्तरी हिस्से में अधिकतम तापमान में वृद्धि दर्ज की जा सकती है।
अब कुछ अन्य खबरें संक्षिप्त में। केंद्रीय पंचायत राज मंत्रालय आजादी के अमृत महोत्सव का जन उत्सव के रूप में मनाने के लिए कल 11 अप्रैल से 17 अप्रैल तक विशेष सप्ताह मनाएगा। मीडिया फेडरेशन ऑफ इंडिया द्वारा जनसंपर्क और पत्रकारिता के क्षेत्र में उल्लेखनीय कार्य के लिए भिलाई इस्पात संयंत्र के महाप्रबंधक जनसंपर्क प्रशांत तिवारी को नई दिल्ली में आयोजित समारोह में बेस्ट मीडिया प्रोफेशनल अवार्ड से सम्मानित किया गया। धमतरी जिले के नगरी विकासखंड के अंतर्गत सीता नदी टाइगर रिजर्व क्षेत्र में हाथी के हमले से एक महिला सहित दो ग्रामीणों की मौत हो गई। ये लोग जंगल में लकड़ी बीनने गए थे। और राजनांदगांव जिले के खैरागढ़ क्षेत्र के ग्राम रेंगा कठेरा में पुलिस ने एक घर से दो हजार छह सौ सड़सठ साड़ियां जब्त की है। पुलिस ने इस मामले में वाहन मालिक और अन्य के खिलाफ अपराध दर्ज किया है। अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। खैरागढ़ विधानसभा उपचुनाव के लिए थमा चुनाव प्रचार। परसों 12 अप्रैल को डाले जाएंगे वोट। मुख्यमंत्री ने आज शाम शिवरीनारायण में राम वनगमन पर्यटन परिपथ के तहत विकसित की गई विभिन्न सुविधाओं का किया लोकार्पण। रामनवमी का पर्व आज श्रद्धा और उल्लास के साथ मनाया जा रहा है। और प्रदेश में आगामी 24 घंटों के दौरान कुछ स्थानों पर हल्की वर्षा होने की संभावना। उत्तर छत्तीसगढ़ में एक दो हिस्से में लू जैसी स्थिति बनने के भी आसार। इसी के साथ प्रादेशिक समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।